हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है study 91 के यूट्यूब चैनल पर। और सरलीकरण की सॉरी सिंप्लीफिकेशन किसके है, simple interest, simple interest की बात कर रहे हैं हम। आ, मैं आपको बताऊं कि कल ये हमारी क्लास गई थी लेकिन वॉइस नहीं आ रही थी बराबर, तो बहुत सारा मतलब वॉइस प्रॉब्लम हो गया था। थोड़ा सा कोऑपरेट किया करो, कभी कभी होता है टेक्निकल इशू है, कोई इश्यूज आ जाते हैं। तो ये क्लास जो हमारी कल गई थी इसमें वॉइस का इशू आ गया था, तो आज इसको मैं फिर से आप लोगों के लिए लेके आया हूं कि देख लो, कोई भी आपका कोई भी चीज छूटे ना, कोई भी बच्चा पछताए ना कि उसका कुछ छूट गया। एकदम सात बजे टाइम पे रहा करो तो आपकी कोई चीज कभी नहीं छूटेगी। सात बजे शाम को लाइव क्लास चलती है, किस पे, study 91 के यूट्यूब चैनल पर, ठीक है ना। तो शाम को सात बजे एकदम उपस्थित रहा करो। Simple interest पार्ट फोर है, इससे पहले तीन पार्ट मैं आपको पढ़ा चुका हूं, ठीक है ना। चलो शुरू करते हैं सवालों का सिलसिला। शुरू करने से पहले सबसे पहले एक बार जल्दी से वीडियो को सब लोगों को लाइक कर दो, शेयर कर दो भाई, हर जगह जो आप काम करते हो फटाफट लाइक और शेयर कर दो। जितने लोग भी देख रहे हो क्लास को जल्दी से लाइक और शेयर कर दिया करो भाई। जब भी आप क्लास देखने आओ सबसे पहले लाइक और शेयर का काम कर दिया करो, ताकि आपको बाद में कोई भी समस्या ना हो, आप बीच में खाली पढ़ाई करें, लाइक और शेयर आपको ना करना पड़े, ठीक है ना। मजा आएगा, सेंसेशनल है आज, मिक्स टाइप के क्वेश्चन है। Simple interest में आज क्या है, मिक्स टाइप के क्वेश्चन है। जैसे पहला सवाल आपके स्क्रीन पे आ गया, देखो दस हजार के रुपए की राशि का कुछ भाग आठ परसेंट की ब्याज की दर से, शेष भाग दस परसेंट ब्याज की दर से दिया जाता है। यदि उसकी औसत वार्षिक आय नाइन पॉइंट टू है तो दोनों भाग कितने होंगे। एलिगेशन टाइप का एक क्वेश्चन है। देखो फर्स्ट वाला पोर्शन है यहाँ पे, सेकंड वाला पोर्शन है यहाँ पे, ये आठ परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट है और यहाँ पे दस परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट है। दोनों को मिलाने के बाद ऑन एन एवरेज आपको बना है नाइन पॉइंट टू का रेट ऑफ इंटरेस्ट। मतलब दोनों को जब आप मिला रहे हो तो नाइन पॉइंट टू का रेट ऑफ इंटरेस्ट बन रहा है। वाइल कैलकुलेशन हम यूज करेंगे, ये बड़ा है तो ये वन पॉइंट टू आएगा, ये आपका बड़ा हो जाएगा, इसमें से इसको घटाएंगे जीरो पॉइंट एट आ जाएगा। ये आपके प्रिंसिपल का रेशियोज आता है, तो इसका अनुपात दो से काट, चार से काट देंगे, दो अनुपात में तीन, दो अनुपात तीन इनके प्रिंसिपल का रेशियो बना, ठीक है ना मेरे भाई। अब यहां से समझो कि ये इनके प्रिंसिपल का रेशियो वैसे टोटल कितना हुआ, कुल बताओ कुल कितना हुआ, तो ये टोटल है पांच का अनुपात, और टोटल प्रिंसिपल आपको सवाल में दिया हुआ है दस हजार रुपया, यानी पांच का अनुपात ही दस हजार रुपया के बराबर है, तो एक का अनुपात दो हजार रुपये के बराबर आ जाएगा। तो आपसे दोनों भाग पूछा था, तो पहला भाग दो दूनी के चार हजार रुपया आ जाएगा और दूसरा भाग तीन दूनी के एक का अनुपात दो हजार, तो दो का अनुपात चार हजार और तीन का अनुपात छह हजार रुपया, मतलब दूसरा आपको छह हजार रुपया मिल जाएगा। तो इस तरह से आपके दोनों पोर्शन आ गए। बात समझ में आ रही भाई? अब तो आवाज आ रही ना प्रॉपर, बताओ जल्दी से। चलो <laughs> चलो अगला देखो, उसी तरह का क्वेश्चन है। पंद्रह सौ पचास रुपए की धनराशि है, पहले भाग पर पांच परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है, और दूसरे भाग पर आठ परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है। दोनों को मिलाने के बाद कितना बन रहा है रेट ऑफ इंटरेस्ट बताओ जरा। आ, कह रहा है कि तीन वर्ष बाद तीन सौ रुपया ब्याज के रूप में प्राप्त होता है। आपको तो वार्षिक चाहिए ना, ये ब्याज के रूप में तीन वर्ष बाद मिलता है। तो तीन वर्ष में अगर आपको तीन सौ रुपया मिलता है तो एक वर्ष में आपको कितना मिलेगा, सौ रुपया। किस पे मिलेगा, पंद्रह सौ पचास पे। रेट परसेंट बता रहे हो, गुड़े में सौ, ये जीरो से जीरो खत्म हो गया। पांच से काट दो, पांच से काट दोगे तो नीचे थर्टी वन आएगा और पांच से काट दोगे तो बीस आएगा। बीस गुणे दस, दो सौ बटे इकतीस, दो सौ बटे इकतीस परसेंट आया। तो यहां पे हम रखेंगे दो सौ बटे इकतीस। अब ये इकतीस परसेंट आप चाहते हो कि इकतीस का कैसे कैलकुलेशन करें, मजा नहीं आएगा, वैसे कर सकते हो, लेकिन अगर इकतीस का कैलकुलेशन करने में समस्या है तो एक काम करो, इसको दो सौ लिख दो, ठीक है ना, और जो इकतीस नीचे था, ये दो सौ बटे इकतीस जो दिख रहा था, इकतीस का गुणा सब में कर दो, इसमें भी इकतीस का गुणा, इसमें भी इकतीस का गुणा, ठीक है ना। तो ये इकतीस पचे एक सौ पचपन परसेंट आ जाएगा और इकतीस अठे तीन अठे चौबीस, दो सौ चालीस, तीन सौ अड़तालीस, दो सौ अड़तालीस परसेंट आ जाएगा। और ये दो सौ है, लगा दो एलिगेशन इसके साथ, ठीक है, इसके साथ एलिगेशन लगा दो और कुछ भी नहीं करना आपको। एलिगेशन लगाओ, कौन बड़ा कौन छोटा, दो सौ बड़ा, इधर से घटा तो पैंतालीस आया और यहां से ये अड़तालीस आया। दोनों का क्या पूछा है आपसे, आपसे पूछा है राशियों का अनुपात बताना है आपको, यही तो अनुपात आया है। तीन से काट दो तो सोलह, तीन से काट दो तो पंद्रह, सोलह अनुपात एक पंद्रह का अनुपात बना है, ठीक है ना मेरे भाई। तो फटाफट एक बार वीडियो को सब लोग लाइक और शेयर कर दो भाई, मजा नहीं आ रहा है, है ना, जल्दी से लाइक और शेयर करो, अच्छे अच्छे सवाल अभी तो आने बचे हैं। अगला क्वेश्चन देखो, एसएससी सीजीएल मेंस दो हज़ार सोलह का एक बहुत ही प्यारा सा सवाल है। क्या दिया हुआ है कि चार हजार रुपए की राशि को दो कर्ज, दो हिस्सों में कर्ज पर दी जाती है। एक भाग आठ परसेंट साधारण ब्याज पर और दूसरा भाग दस परसेंट साधारण ब्याज पर दिया जाता है। यदि वार्षिक इतना दिया हो तो बताइए आठ परसेंट की राशि कितने के ब्याज पे दी गई थी। बहुत अच्छा सवाल है। देखो पहला आठ परसेंट है, दूसरा दस परसेंट है, दोनों को मिलाने के बाद आपको तीन सौ बावन रुपए का ब्याज मिलता है। यहां पे ये कौन सा ब्याज है, ये वर्ष का ब्याज है। जैसे पिछले सवाल में तीन साल का ब्याज तीन सौ था तो एक साल का ब्याज कितना आया था, सौ रुपया। वैसे यहां पे ये तो आपका साल का ही ब्याज दे दिया है, तो एक साल का ब्याज आपको तीन सौ बावन रुपया दिया है। कितने रुपए पे, चार हजार रुपया आपका टोटल प्रिंसिपल है, तो गुणे में सौ कर देंगे। यहां से जीरो से जीरो, जीरो से जीरो खत्म हो गया। अब आप रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाल रहे हो, क्या निकाल रहे हो, रेट ऑफ परसेंट निकाल रहे हो। कितना आएगा, चार से काट दो, चार अड़े बत्तीस, चार अड़े बत्तीस, दशमलव है यहाँ पे, तो 8.8% का रेट ऑफ इंटरेस्ट आया। फाइनली रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका 8.8% का आया है। यहां से बताओ 8.8 लिख देंगे, ये जीरो पॉइंट एट आ जाएगा और ये वन पॉइंट टू आ जाएगा। कैलकुलेशन करेंगे तो ये कितना आएगा, थ्री इस टू में टू का रेशियो बनेगा। थ्री इस टू टू मिला के टोटल कितना हुआ, पांच का रेशियो, और टोटल आपको राशि कितना दिया हुआ है, चार हजार रुपया। तो पांच का रेशियो आपके चार हजार के बराबर है, तो एक का रेशियो आपके दो हजार के बराबर है। आपसे कौन सी वाली राशि पूछा है, आपसे आठ परसेंट वाली राशि पूछा है। आठ परसेंट वाली राशि मतलब पहले वाली, ये आठ परसेंट वाली यानी इसका अनुपात पूछा है, एक का अनुपात दो हजार, तो इसका अमाउंट कितना आ जाएगा, छह हजार रुपया आ जाएगा। और यही आपसे पूछा था छह हजार रुपया है। एक मिनट रुक जाओ, पांच अट्ठे चालीस, अरे यहां से गड़बड़ हो रहा है यार, ये क्या कर रहे हो। <laughs> यहां से देखो पांच का अनुपात चार हजार है तो एक का अनुपात आठ सौ आएगा ना, आठ पच्चीस चालीस होता है, एक का अनुपात आठ सौ तो तीन का अनुपात चौबीस सौ रुपया बनेगा। सॉरी असुविधा के लिए खेद है, चौबीस सौ रुपया इज द राइट आंसर. समझ में आ रहा है? हो जाता है भाई, कभी कभी छोटा सा मेरा दिमाग है, इधर उधर घूम जाता है, समझते हो ना। बाकी यूपीएसआई का सवाल है, देखो क्या है यूपीएसआई का क्वेश्चन, थोड़ा सा सवाल चेंज हुआ है। एक निश्चित राशि पर साधारण ब्याज दो साल के लिए बारह सौ साठ रुपया, पांच साल के लिए तेरह सौ पचास रुपया, ब्याज की अनुमानित दर बताओ। बहुत ही अच्छा सवाल है, इसको सिंपली आप लगा सकते हैं, यहां से समझो। मान लो एक आपका प्रिंसिपल होगा पी रुपया, एक आपका प्रिंसिपल है पी रुपया। दो साल बाद ये आपका जो प्रिंसिपल है, ये दो साल बाद आपका अमाउंट हो जाता है बारह सौ साठ रुपया। यहां से एक अमाउंट हो जाता है, अमाउंट वन कितना हो जाता है बारह सौ साठ रुपया। कितने साल में? दो साल बाद। फिर यहां से, यहां से आपसे कह रहा है और पांच साल में तेरह सौ पचास हो रहा है, मतलब कहां से पांच साल? तो आप कहोगे सर स्टार्टिंग से, यहां से यहां तक जाने में पांच साल का समय लगा। कितने साल का समय लगा है? पांच साल का समय लगा है। स्टार्टिंग से, स्टार्टिंग से पी से लेकर यहां तक जाने में पांच साल का समय लगा है। तो यहां पे आपको दो वर्ष का समय लगा है। अगर यहां पे आपको दो वर्ष का समय लगा है तो ए से ए टू तक जाने के लिए आपको कितना समय लगा होगा? तीन वर्ष लगा होगा कि नहीं लगा होगा? टोटल आपको पांच साल लगता है यहां से यहां तक जाने के लिए, लेकिन ए वन से ए टू जाने के लिए आपको तीन ही साल लगेगा। और अमाउंट कितना होता है? तेरह सौ पचास रुपया। अब यहां से समझो, यानी कि एक आपका पैसा बारह सौ साठ है जो कि तीन साल में तेरह सौ पचास हो रहा है, यानी यहां से बताओ कितने का ब्याज आया? ये तीन वर्ष का एसआई आया है। तीन वर्ष का एसआई कितना आया आप बताओ, इसमें से इसको घटाओ, पचास इधर चालीस इधर, नब्बे रुपया। तो एक वर्ष का एसआई बताओ तीस रुपया आ जाएगा। एक वर्ष का एसआई कितना आ जाएगा? तीस रुपया आ जाएगा। एकदम सिंपल तरीका लगा रहे, एक वर्ष का एसआई आ गया तीस रुपया। अब यहां से समझो मेरी बात को, आपसे क्या बोला है, एक वर्ष का एसआई आ गया आपका तीस रुपया। यहां से आपको एक चीज और दिया हुआ है, देखो क्या दिया हुआ है, ये दो साल का दिया हुआ है, ये दो साल का है, यानी यहां से अगर हम दो साल पहले जाएं तो हमें प्रिंसिपल मिल जाएगा। हमें क्या मिल जाएगा, प्रिंसिपल मिल जाएगा। यानी दो साल का, देखो ये आपका प्रिंसिपल कुछ रहा होगा, दो साल बाद आप जब एसआई दे देते हो तो आपका अमाउंट बारह सौ साठ रुपया हो जाता है, यानी कि दो साल बाद प्रिंसिपल प्लस में एसआई बराबर अमाउंट होता है। तो ये दो साल बाद आपके दो साल के एसआई में इसमें जुड़ा है, मतलब प्रिंसिपल के बाद दो साल का आप इसमें ब्याज जोड़ दियो जिससे आपका बारह सौ साठ हो गया। अगर उस ब्याज को हम घटा दे तो हमें प्रिंसिपल मिल जाएगा। तो एक साल का ब्याज तीस रुपया है, तो दो साल का ब्याज कितना होगा, साठ रुपया। साठ रुपया इसमें से माइनस कर देंगे तो बारह सौ साठ में से साठ माइनस किया, यानी प्रिंसिपल हमें मिल गया बारह सौ रुपया। कितना मिल गया हमें, बारह सौ रुपया हमें प्रिंसिपल मिल गया। इसी की हमें जरूरत थी। आपसे क्या पूछा है, ब्याज की अनुमानित दर, रेट बताओ। रेट मतलब कि रेट परसेंट बताना है। आप बताओ, तीस रुपया आपका एक साल का ब्याज है और बारह सौ रुपया आपका प्रिंसिपल है। तीस रुपया आपका ब्याज है और बारह सौ रुपया आपका प्रिंसिपल है, यानी कि तीस रुपया ब्याज है, बारह सौ रुपया प्रिंसिपल है, तो कितना हुआ रेट ऑफ इंटरेस्ट आप बता दो जरा। जीरो से जीरो कट गया, बारह दूनी के चौबीस, बारह पच्चीस साठ, टू पॉइंट फाइव परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट बन रहा है। कितने का बन रहा है, टू पॉइंट फाइव परसेंट का। है ना बहुत प्यारा सवाल, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ भाई, कमेंट करके बताओ, है ना बहुत ही प्यारा सा सवाल। चलो आवाज आ रही है, सुनो ध्यान से, क्या बोला है आपको। देखो दो साल का आपका अमाउंट दिया हुआ है इतना, और यहां से लेकर यहां तक पांच साल के बाद का अमाउंट दिया हुआ है तेरह सौ पचास, यानी कि ये जो तेरह सौ पचास है ये दो साल के बाद तीन साल बाद का अमाउंट है, यानी कि तीन साल मतलब अमाउंट में आपने तीन साल का ब्याज दिया जिससे वो तेरह सौ पचास हो गया। कितना रुपया एक्स्ट्रा है, नब्बे रुपया, यानी तीन वर्ष का एसआई नब्बे रुपया, तो एक साल का एसआई तीस रुपया आ जाएगा। ये दो साल का एसआई के बाद है, इसमें से साठ रुपया घटा देंगे, दो साल का ब्याज घटा देंगे तो हमें प्रिंसिपल मिल जाएगा बारह सौ रुपया। बहुत आसान है, आप रेट निकाल सकते हो। अगला देखो, ये भी यूपीएसआई का क्वेश्चन है। संजय ने अपनी जमा पूंजी को एक बैंक में निवेशित किया, ये राशि साधारण ब्याज से दो साल में ग्यारह सौ बीस हो जाती है और पांच साल में तेरह सौ रुपया हो जाती है। सेम सवाल है मेरे भाई, सेम सवाल है। देखो एक आपका प्रिंसिपल रहा होगा पी, ये यहां से दो साल बाद, दो वर्ष बाद कितना हुआ होगा अमाउंट वन बताओ कितना हुआ होगा। दो साल बाद कह रहा है ग्यारह सौ बीस रुपया हो गया है, ठीक है ना, ग्यारह सौ बीस रुपया हो गया है। और फिर यहां से पांच वर्ष बाद, कितने वर्ष बाद, पांच वर्ष बाद अमाउंट टू जो आया है कितना आया है, तेरह सौ रुपया हो गया है। कितना हो गया है, तेरह सौ रुपया।
यानी कि ये स्टार्टिंग से तो पांच साल का है ब्याज, पांच साल बाद आपका अमाउंट है, पांच साल बाद आपका मिश्रधन है। लेकिन अगर आप यहां से देखो तो यहां से यहां तक जाने में, यहां से यहां तक पांच साल है और यहां से यहां तक दो साल है, यानी ये, ये कितना ड्यूरेशन है, तीन साल है। तो ये आपका तीन साल का क्या है, ये आपका क्या है, तीन साल का ब्याज है। इसमें से इसको घटाएंगे तो तीन वर्ष का ब्याज, तीन वर्ष का एसआई, बताओ कितना आया तीन वर्ष का एसआई, निकालो तीन वर्ष का एसआई कितना आ जाएगा आप बताओ। तेरह सौ में से इसको घटाओ तो एक सौ अस्सी रुपया आया। तीन वर्ष का एसआई एक सौ अस्सी रुपया है, समझो कितना रुपया है, एक सौ अस्सी रुपया है। ये तीन साल का एसआई है। तो यहां से बताओ एक वर्ष का एसआई कितना आएगा, नब्बे रुपया आ जाएगा, सॉरी साठ रुपया आ जाएगा। एक वर्ष का एसआई कितना आ जाएगा, साठ रुपया आ जाएगा। ये एक वर्ष का एसआई आ गया साठ रुपया। अब आपको पता है कि अगर आपको प्रिंसिपल चाहिए तो इसमें से दो वर्ष माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपको क्या चाहिए, प्रिंसिपल चाहिए, प्रिंसिपल चाहिए मतलब आपको दो वर्ष का एसआई माइनस पड़ेगा। एक वर्ष का एसआई आपका साठ रुपया, तो दो साल का एसआई कितना हो जाएगा, एक सौ बीस रुपया। मतलब इसमें से आपको एक सौ बीस रुपया माइनस करना होगा तो आपका यहां से प्रिंसिपल मिल जाएगा। ग्यारह सौ बीस में से एक सौ बीस रुपया माइनस किए तो आपका प्रिंसिपल कितना आ गया, एक हजार रुपया आपका प्रिंसिपल आ गया। ग्यारह सौ बीस में से आपने एक सौ बीस रुपया जो दो साल का एसआई है उसको आपने माइनस किया तो आपको प्रिंसिपल मिल गया, आपको मूलधन मिल गया। कितना मिला मूलधन आपको, एक हजार रुपया। अब आपसे सवाल में क्या पूछा है, तो मूल राशि कितनी थी, मूल राशि ही आपसे पूछा है। मूल राशि आपकी एक हजार रुपया थी तो एक हजार आपकी मूल राशि थी। तो ये इसका आंसर हो गया। बहुत अच्छा सवाल है, देखो सब इसी में गोल गोल घूम रहा है, ठीक है ना। ऐसे देखोगे तो कुछ नहीं समझ में आएगा, परंतु जब इसको लगाओगे, मेरी बात को ध्यान से समझोगे तब सब समझ में आ जाएगा। अगला, राहुल द्वारा उधार ली गई राशि आठ सौ की राशि साधारण ब्याज की दर से तीन साल में आ, इतना हो जाती है, तो आ, तीन साल में कितनी हो जाएगी। देखो बहुत अच्छा सवाल है, इसको यहां से समझो, यहां से देखो, ठीक है, हाँ ठीक है ना, बारह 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 चौक अड़तालीस, अड़तालीस उसमें जोड़ देंगे, आठ छः चौदह, चलो आठ बारह बारह अठे छियानवे, छः छः जोड़ देंगे। देखो बहुत ही अच्छा सवाल है, इसको ट्रिक से भी लगा सकते हैं, बहुत सारे तरीके हैं इसको लगाने के, समझो ध्यान से। एक तो आपकी आठ सौ रुपए की राशि है, आठ सौ रुपए की राशि है, ऐसा ही बताओ। देखो यहां से समझो, राहुल द्वारा उधार ली गई आठ सौ रुपए की राशि साधारण ब्याज की निश्चित दर से तीन साल में नौ सौ छियानवे हो जाती है। यह आपका तीन साल बाद आपका क्या है, मिश्रधन है, अमाउंट है आपका तीन साल बाद का। और ये आपका क्या है, ये आपका अमाउंट है तीन साल बाद का, और ये जो है आपका प्रिंसिपल है, क्या है, प्रिंसिपल है। तो बताओ यहां से ब्याज कितना बना, इन दोनों राशियों को तुलना करने पे आपको पता चलेगा कि यहां से आपका ब्याज कितने का बना है। इसमें से इसको घटाएंगे, एक सौ छप्पन रुपए का ब्याज बना है।
एक सौ छप्पन रुपए का आपका ब्याज बना है, लेकिन वो ब्याज कितने साल का है? तो वो ब्याज आपके तीन साल का है। तो एक साल का ब्याज कितना हुआ? एक वर्ष का ब्याज, एक वर्ष का एसआई बताओ, एक सौ छप्पन का एक बटे तीन कर देंगे, कितना आ जाएगा? तीन पचे पंद्रह, तीन दूनी के बावन रुपया। यानी आपकी रेट क्या बनी? रेट बताओ, तो रेट आपकी बनी बावन बटे में आठ सौ रुपया पे ब्याज है, तो आठ सौ गुड़े में सौ, ठीक है, दो जीरो से दो जीरो कट गया, आठ छक्का अड़तालीस, आठ पचे चालीस, छह दशमलव पांच परसेंट, छह दशमलव पांच परसेंट की आपकी रेट बनी है। आपसे कह रहा है तो यहां के बाद सवाल, यहां तक सवाल सॉल्व हो गया, रेट आपको मिल गया छह दशमलव पांच परसेंट का। आगे आपसे क्या बोला है, तीन साल में आठ सौ की राशि क्या होगी अगर ब्याज की दर चार परसेंट वृद्धि हो जाए। चलो अब एक नया इंटरेस्ट आपको बताना है, यहां से देखो इंटरेस्ट एस आई टू, ठीक है ना, एस आई नंबर टू बताना है आपको, समझो यहां से नया इंटरेस्ट नंबर टू कह रहा है छह दशमलव पांच में आपको आ, कितना चार परसेंट बढ़ गया, तो कितना आ जाएगा दस दशमलव पांच परसेंट, दस दशमलव पांच परसेंट हो गया है, छह दशमलव पांच परसेंट में चार दशमलव पांच परसेंट बढ़ गया है, तो दस दशमलव चार परसेंट, दस दशमलव पांच परसेंट आ गया। तो आपसे पूछा है कि राशि क्या होगी, यानी आपसे अमाउंट पूछा है। अच्छा बताओ एसआई कितना बनेगा, कितने साल का? आ, तीन साल का, तो दस दशमलव पांच के हिसाब से तीन साल के लिए इकतीस दशमलव पांच परसेंट आपका एसआई हो जाएगा। तो आपसे पूछा है अमाउंट कितना आएगा, अमाउंट होता है यानी कि मिश्रधन, मिश्रधन आपसे पूछा है, बताइए कितना होगा मिश्रधन। आप यहां से बता सकते हैं अमाउंट बराबर होता है प्रिंसिपल प्लस में एसआई। प्रिंसिपल आपका हमेशा सौ परसेंट होता है, एसआई इकतीस है यानी कि एक सौ इकतीस दशमलव में पांच परसेंट, ठीक है ना। एक परसेंट का मान आपको पता है, जब आपकी राशि देखो यहां से आपकी राशि जब सौ परसेंट है, सौ परसेंट का मतलब आठ सौ, तो एक परसेंट का मान कितना हो जाएगा आठ रुपया, एक परसेंट का मान कितना हो जाएगा आठ रुपया। तो यहां से एक सौ इकतीस दशमलव का मतलब एक सौ इकतीस दशमलव में पांच गुणे में आठ कर देंगे, आठ जीरो जीरो आठ एक आठ, आठ चार बारह को दो दशमलव खत्म हो गया, ठीक है ना। और आठ तरीके चौबीस, चौबीस एक पच्चीस और आठ एकम आठ दो दस, एक हजार बावन रुपए का आपका अमाउंट बनेगा। एक हजार बावन इज द राइट आंसर. एकदम बेसिक तरीका है भैया, एकदम सिंपल आपने लॉजिक इस्तेमाल किया और आंसर निकाल लिया। आप इसी सवाल को दूसरे तरीके से कर सकते हो। देखो आपकी पहले भी राशि जितनी थी अभी भी आपकी राशि उतनी ही है, पहले आपकी राशि जितनी थी अभी भी राशि आपकी उतनी है, तो इस तरह से लगाने की जरूरत नहीं है, आप और प्यार से लगा सकते हो एकदम। देखो दूसरा तरीका बता रहा हूं, समझो। आठ सौ रुपए की राशि में चार परसेंट की वृद्धि हुई है तीन साल के लिए, चार परसेंट की वृद्धि तीन साल के लिए, चार तिहाई बारह परसेंट एसआई बढ़ेगा, तो यानी आपका एसआई कितना बढ़ जाएगा, आठ सौ गुणे में बारह परसेंट डिवाइड बाई सौ, तो बारह अठे छियानवे, छियानवे रुपया आपका एसआई बन जाएगा। पहले आपका अमाउंट कितना था, पहले आपका अमाउंट कितना था, पहले आपका अमाउंट नौ सौ छप्पन था, उसी में छियानवे रुपया जोड़ दो, छह छह बारह, नौ पांच छह चौदह, एक पंद्रह और नौ एक दस, एक हजार बारह रुपया आपका नया अमाउंट आ जाएगा। बहुत आसान सवाल है भैया, एकदम लॉजिक से तुरंत के तुरंत लगा सकते हो। देखो आठ सौ रुपए की राशि आपकी पहले भी थी, पहले आपकी राशि कितनी थी, आठ सौ रुपए की थी। आठ सौ रुपए की राशि में आप उसी आठ सौ रुपए की राशि में चार परसेंट की वृद्धि कर रहे हो तीन साल के लिए, तो चार परसेंट एक साल, चार परसेंट दो साल, चार परसेंट तीन साल, तीन साल तक चार चार करके मतलब बारह परसेंट की वृद्धि हो जाएगी। बारह परसेंट की वृद्धि हो रही है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब है कि आठ सौ रुपया का बारह परसेंट छियानवे रुपया आपका अमाउंट बढ़ जाएगा। तो पहले आपका अमाउंट नौ सौ छप्पन था, छियानवे रुपया बढ़ के आपका अमाउंट इतना हो जाएगा। समझ में आ रहा है हर किसी को? तो अगला सवाल देखो, एक व्यक्ति सोलह हजार रुपए वाली कीमत एक टीवी खरीदता है, चार हजार रुपया तुरंत दे देता है। आप जाते हो टीवी खरीदने, सोलह हजार रुपए की चार हजार रुपया तुरंत दे देते हो, और शेष पंद्रह महीनों के लिए बाद देता है, शेष जो है पंद्रह महीने बाद देता है। सोलह हजार की टीवी थी जिसमें से चार हजार रुपया तुरंत दे दिया, यानी अभी भी बारह हजार रुपया आपका क्या हुआ है, बचा हुआ है, या आपका अभी भी क्या हुआ है, रिमेनिंग पैसा है। बारह हजार रुपया आपका रिमेनिंग पैसा है। अब आगे देखो क्या बोला है, कह रहा है कि जो पैसा बचा हुआ है, जो बारह हजार रुपया बचा हुआ है, वो पंद्रह महीनों बाद देता है। पंद्रह महीना ब्याज दोगे तो कुछ ना कुछ इंटरेस्ट देना पड़ेगा, और वो इंटरेस्ट जो है वो बारह परसेंट प्रति वर्ष है। तो इसका मतलब बारह हजार रुपया पे एसआई बताओ, देखो एसआई बताओ कितने का लगेगा। बारह हजार रुपया पे बारह परसेंट की दर से कितने महीना के लिए, पंद्रह महीना, मतलब पंद्रह बटे बारह करना पड़ेगा, साल में बदलना पड़ेगा क्योंकि ब्याज आपका प्रतिवर्ष है। बारह से बारह खत्म हो गया, दो जीरो से दो जीरो खत्म हो गया, बारह पंद्रह यहां कितना हो गया, सॉरी बारह हजार रुपया था ना, यहां से बारह हजार था, ठीक है, दो जीरो से दो जीरो खत्म हुआ है, बारह पंद्रह यहां अट्ठारह सौ रुपया, अट्ठारह सौ रुपया आपका एसआई आ गया है, मतलब आपको अट्ठारह सौ रुपया ज्यादा देना है। सोलह हजार की टीवी थी जिसमें आप अट्ठारह सौ रुपया ब्याज दे रहे हो, सोलह हजार की टीवी में आप अट्ठारह सौ रुपया ब्याज दे रहे हो, तो आप टीवी के लिए टोटल कितना पे करोगे, सत्रह हजार आठ सौ रुपया पे करोगे। कितना रुपया पे करोगे मेरे भाई, सत्रह हजार आठ सौ रुपया पे करोगे। बहुत ही शानदार सा सवाल है, मजा आ रहा है कि नहीं मजा आ रहा है, जल्दी बताओ। अगर मजा आ रहा है तो अगले सवाल का आंसर करो, अगला सवाल आपके सामने है, देखो जरा ध्यान से, देखो बता रहा हूं।
आठ हजार रुपए की मोबाइल खरीदता है, पैंतीस सौ रुपया तुरंत दे देता है, बाकी आठ परसेंट की ब्याज से अट्ठारह महीने बाद देता है। सेम सवाल है, सेम तरीके से लगाना है। इस सवाल का आंसर आपको गिफ्ट करना है, मतलब कि आपको आंसर कमेंट करना है। क्या करना है? कमेंट करना है। कमेंट सेक्शन में इसका आंसर आप बताएंगे कि कितना आएगा आंसर। कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। सेम सवाल है आपके लिए। अगला देखो, मिक्स टाइप के सवाल मैंने कहा था कि हर टाइप के सवाल इसमें ऐसा ही है। एक आदमी ने अपनी पूंजी का एक बटे दो भाग दस परसेंट के वार्षिक ब्याज पर, एक बटे तीन भाग नौ परसेंट के ब्याज पर, बारह परसेंट पर निवेशित किया, उसके द्वारा प्राप्त औसत ब्याज क्या होगा? देखो यहां से एक बटे दो भाग है और एक बटे तीन भाग है। दो और तीन का लसा ले लो, दो और तीन का लसा कितना आएगा? छह। चूंकि प्रतिशत की बात है तो छह को मान लेते हैं छह सौ, तो हमने माना, माना कुल पूंजी, हमने मान लिया कुल पूंजी जो है छह सौ रुपया है। हमने ऐसा मान लिया है कि कुल पूंजी छह सौ रुपया है। बात समझ में? कुल पूंजी आपकी छह सौ रुपया है। अब देखो छह सौ पे एक बटे दो भाग, छह सौ का एक बटे दो बताओ कितना आएगा? तीन सौ रुपया। तीन सौ पे जो ब्याज है वो दस परसेंट का है, तीन सौ का ब्याज का मतलब तीस रुपए का ब्याज हो गया। आगे देखो, यही शायद आवाज नहीं आ रही थी ना, <laughs> खिच खिच किलविच की तरह आवाज आ रही थी, किचिर किचिर किचिर। <laughs> आगे देखो एक बटे तीन भाग पर, अब किसका एक बटे तीन इसी का एक बटे तीन निकालोगे, छह सौ का एक बटे तीन कितना होता है? दो सौ रुपया। दो सौ रुपया पे आपने जो ब्याज दिया है, यहां से जो दो सौ रुपया आया, आपने इस पे जो ब्याज दिया है, कितने का ब्याज दिया है? तो आपने कहा नौ परसेंट का ब्याज दिया है, तो नौ परसेंट, दो सौ का नौ परसेंट निकालेंगे, नौ दूनी का अट्ठारह, अट्ठारह रुपया आपने यहां ब्याज दिया है। बाकी शेष अमाउंट कितना बचा? कह रहा है कि शेष पर बारह परसेंट निवेशित किया है, शेष पर। अब शेष कितना बचा है यह आप ही ना बताओगे कि शेष कितना बचा है। अब यहां से समझो कि शेष कितना बचा। छह सौ रुपया टोटल अमाउंट था, तीन सौ यहां दे दिया, दो सौ यहां दे दिया, यानी पांच सौ तो टोटल दे दिया, यानी अभी भी सौ बचा हुआ है। कितना बचा हुआ है? सौ बचा हुआ है, यानी कि अभी भी आपका सौ रुपया बचा हुआ है। और इस सौ पे आपने बारह परसेंट ब्याज दिया है। बारह परसेंट ब्याज का मतलब हो गया बारह। आपने टोटल ब्याज कितना दिया? इंटरेस्ट बताओ, टोटल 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 कितना आया? तीस, अट्ठारह, अड़तालीस, बारह, साठ, साठ आपने दिया है। तो एवरेज, एवरेज आपसे पूछा है कि एवरेज कितना लगेगा। साठ आपका ब्याज है, एवरेज क्या पूछा है कि औसत वार्षिक ब्याज की दर क्या होगी, रेट परसेंट आपसे पूछा है। साठ रुपया आपने ब्याज दिया है, किस पे, किस पे दिया है? तो छह सौ रुपए की राशि पे दिया है। तो साठ परसेंट का ब्याज जो है छह सौ रुपए की राशि पर था। दो जीरो से दो जीरो खत्म, यानी आंसर कितना आया? दस परसेंट आपने ओवरऑल ब्याज दिया है, दस परसेंट का आपने ओवरऑल ब्याज दिया, ऑप्शन नंबर टू। बहुत ही अच्छा सवाल था, बहुत ही प्यारा सवाल था। देखो भाई फिर से बता रहा हूं, सुनो, छह सौ रुपए का आपका टोटल मान लिया आपने, कुल पूंजी छह सौ रुपया है।
आपने उसके एक बटे दो भाग यानी कि तीन सौ रुपया पर दस परसेंट का ब्याज मतलब तीस दिया है, एक बटे दो रुपया पर नौ परसेंट का ब्याज यानी कि अट्ठारह रुपया ब्याज दिया है, और सौ जो बचा हुआ उस पर बारह परसेंट का ब्याज मतलब आपने तीन बार ब्याज दिया है, एक बार दस परसेंट ब्याज, एक बार नौ परसेंट ब्याज, एक बार बारह परसेंट ब्याज, तीनों मिलाकर ब्याज कितना हुआ? तो आप दस नौ बारह, तो एक ओवरऑल एक एवरेज होगा ना, ये दस अलग दिया, बारह अलग दिया, बारह दस नौ अलग दिया, तीनों अलग अलग रेट से दिया है। तो ऑल देखो ये तीन लोगों को मान लिया आपने अमाउंट दे दिया, तो आपको तो एक ऑन एन एवरेज पता होगा ना कि कितना एवरेज से आपको पैसा ब्याज मिल रहा है, तो वो आपको दस परसेंट के एवरेज से पैसा मिल रहा है, इस तरह से आपने निकाल लिया। अगला सवाल सेम टू सेम हूबहू वैसा का वैसा ही है। देखो एक आदमी अपनी धनराशि पर चालीस परसेंट भाग पर, देखो मान लेते हैं, माना माना उसकी धनराशि जो है सौ परसेंट है, कितना है? सौ परसेंट है। सौ परसेंट का क्या कह रहे हैं, एक आदमी धनराशि का चालीस परसेंट भाग पर, चालीस परसेंट भाग मतलब कि चालीस रुपया पर कितने का ब्याज दिया है? पंद्रह परसेंट का इस पर रेट लगाया है, पंद्रह परसेंट का। अब चालीस पे पंद्रह बताओ, चालीस पे अगर चालीस परसेंट का पंद्रह परसेंट निकालोगे तो चालीस का मतलब होता है दो बटे पांच, तो पंद्रह दूनी के तीस बटे पांच यानी कि छह, छह परसेंट का ब्याज निकल के आया। ये जो आपका इंटरेस्ट निकल के आ रहा है, कितना आ रहा है आपका इंटरेस्ट? छह परसेंट आया पहले के लिए। आगे बढ़ते हैं, यहां पे आगे बोला है शेष का पचास परसेंट भाग। देखो एक आदमी अपनी धनराशि का चालीस परसेंट भाग जो है पंद्रह परसेंट की वार्षिक दर से दिया है, और शेष का पचास परसेंट भाग, शेष का पचास परसेंट भाग, अब शेष कितना बचा? ओ भाई शेष, यहां से देखो शेष कितना बचा, तो देखो चालीस यहां दे दिया है, चालीस यहां दे दिया है, सौ में से चालीस भाग पे ब्याज दे दिया तो अभी भी साठ परसेंट बचा है, लेकिन आपको साठ पे क्या है, साठ का पचास परसेंट देना है। साठ का पचास परसेंट कितना होता है? छह पचे तीस परसेंट। इस तीस परसेंट पे अब आप ब्याज दोगे, तीस परसेंट पे कितने की तरह से ब्याज लग रहा है? दस परसेंट की दर से ब्याज लग रहा है, तो तीस का दस परसेंट कितना आएगा? तीन आएगा, तीन परसेंट। यह आपका दूसरा ब्याज आ गया है ना भैया, जो आपने तीस परसेंट पे दिया है। आगे क्या कह रहा है, तथा शेष भाग पर, अच्छा कितना बचा, सौ था, चालीस यहां, तीस यहां, सत्तर हो गया, यानी अभी भी आपका तीस परसेंट बचा हुआ है। बचा हुआ है कि नहीं बचा हुआ है? ये शेष है, जल्दी बताओ बचा हुआ है कि नहीं बचा हुआ है? सौ था, चालीस यहां दिया, तीस यहां दिया, यानी अभी भी तीस बचा हुआ है। तो इस तीस परसेंट पर अब ब्याज कितने सी दर से दे रहा है? अट्ठारह परसेंट की दर से ब्याज दे रहा है।
तो अट्ठारह तिहाई चौवन यानी कि पांच दशमलव चार परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट लग रहा है। आपसे क्या पूछा है, यदि कुल धनराशि की ब्याज की गणना करनी हो तो ब्याज की वार्षिक दर क्या होगी। चूंकि आपने इसको 100 मान लिया है, 100 मान लिया है तो अब यही आपके टोटल ब्याज हैं। तो ओवरऑल ब्याज कितना हुआ, आठ तीन नौ, छह तीन नौ और पांच, चौदह दशमलव में चार परसेंट, यही आपका फाइनल रेट परसेंट हुआ है, चौदह दशमलव में चार परसेंट, चौदह दशमलव में चार परसेंट, यही आपका फाइनल आंसर है। Third one is the final answer, इसका थर्ड आया फाइनल आंसर। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बहुत ही अच्छा सवाल था भैया, ठीक है। तो ये आज आपका आखिरी सवाल था, मजेदार से यूट्यूब की क्लास थी भैया। आप अगर ये क्लास आपको अच्छी लगी है, पसंद आ रही है, तो आप क्लास को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करिए, और अगर आप शेयर नहीं करेंगे तो मजा नहीं आएगा। और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद, लव यू ऑल।